नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम फोटोन फ्रॉम I I T Kharagpur. आज हम देखो पढ़ेंगे Lamb Shift के बारे में। अब Lamb Shift में पहले मैं Lamb Shift को हम थ्योरेटिकली बताऊंगा क्या होता है, फिर हम Lamb Shift Experiment पढ़ेंगे, फिर Lamb Shift Experiment के बाद हम पढ़ेंगे Lamb Shift के कारण क्या होता है, फिर हम पढ़ेंगे Lamb Shift में मैग्नेटिक फील्ड का हम प्रयोग करते हैं वो क्यों करते हैं। ठीक है, तो लेकिन Lamb Shift पढ़ने से पहले ना हमें कुछ प्री नॉलेज जो होनी चाहिए इस टॉपिक को अंडरस्टैंड करने के लिए, समझने के लिए, आइए उसको पढ़ते हैं पहले, तब हमें Lamb Shift आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो प्रीवियस क्लासेस में हमने देखो जो फॉर्मूला निकाला था ना एनर्जी का हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए, ये था हमारे पास, और ये हमारे पास सिंपली हम बोर से निकालते हैं इसको, है ना, बोर बोर फॉर्मूले बोर बोर की थ्योरी से हमने निकालते थे ना इस चीज़ को। ई एन क्या होता था, सिंपली हमारे पास आता था minus thirteen point six N square Z square electron volt, ये हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए हमारे पास आता था। ठीक है ना, लेकिन हम उसमें जो करेक्शंस करते हैं, स्पिन ऑर्बिट करेक्शन करते हैं, रिलेटिविस्टिक करेक्शन की वजह से हमारे पास ये सिंपली फॉर्मूला आता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो ध्यान देने वाली है ना, जो देखो टोटल क्वांटम नंबर है एन, ओ सॉरी, जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है एन और जो टोटल क्वांटम नंबर है एन, इस पर निर्भर कर रहा है। तो ये दो एनर्जी लेवल हमारे पास है और उन दोनों एनर्जी लेवल में एन और जे सेम है ना, तो एनर्जी क्या आएगी उनकी सेम आएगी। ठीक है ना, इस इक्वेशन को हम डिराक इक्वेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इस चीज़ को? इस इक्वेशन को हम डिराक इक्वेशन भी बोलते हैं, क्योंकि ये डिराक ने ही निकाली थी रिलेटिविस्टिकली। ठीक है, अब देखो एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझाता हूँ, इस चीज़ को ध्यान से देखना। देखो ये मेरे पास दो है, ये बोर बोर थ्योरी के हिसाब से हाइड्रोजन लाइक एटम में देखो n is equal to one हो गया, n is equal to two हो गया, दो एनर्जी लेवल हो गए। ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास क्या होता है, एल होता है। ठीक है, ये बोर थ्योरी के हिसाब से है। अब यदि हम बात करें डिराक डिराक के हिसाब से, तो डिराक ने देखो क्या बताया था, फाइन स्ट्रक्चर स्प्लिटिंग ही तो कंसीडर की थी डिराक में हमने, जिसमें दो चीज़ें आती है, स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन आता है और relativistic change in kinetic energy से हम करते हैं। तो देखो ध्यान से देखना, n is equal to यहाँ पे मेरे पास क्या है, वन है। देखो n is equal to one है ना, तो l का वैल्यू मेरे पास कितना आएगा, l का वैल्यू मेरे पास कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और मेरे पास जो j होगा, j कितना होगा, सिंपली हमारे पास हम जान, जानते हैं L, एक minute sorry, L plus minus one upon two होता है। तो देखो L is equal to J के लिए तो S आ गया हमारे पास। ठीक है, ये यहाँ पे जो सिंपली इसके फॉरवर्ड में दिखा रहा है, आगे लिखा हुआ है n is equal to one है, और जब L का वैल्यू मैं जीरो रखूंगा तो J का वैल्यू कितना आएगा मेरे पास, वन अपॉन टू आएगा। देखो हम ये हम मैक्सिमम क्वांटम नंबर होता है, टोटल मैक्सिमम क्वांटम नंबर, इसको हम हमेशा पॉजिटिव लेते हैं। तो ये मेरे पास कितना आ जाता है, यहाँ पे J होता है, तो ये वन अपॉन टू आ गया सिंपली।
ठीक है। तो डिरैक ने बताया था जो देखो ये एनर्जी जो होती है ना थोड़ी सी कम होती है fine structure splitting Dirac equation के हिसाब से, उस फॉर्मूले से जब हम करेंगे ना ये एनर्जी थोड़ी सी क्या आती है, कम आती है, तो इसलिए देखो हमने ये बनाया, ठीक है। N is equal to two की यदि बात करें तो डिरैक के हिसाब से, बोर ने तो बता दिया एक एनर्जी लेवल है, लेकिन डिरैक स्पिन डिरैक इक्वेशन के हिसाब से देखते हैं ये एक एनर्जी नहीं है, इसमें दो एनर्जी है, डीजनरेट है। उसके हिसाब से देखो n is equal to value two है तो एल का वैल्यू देखो मेरे पास कितना आएगा, एल का वैल्यू जीरो होगा, ठीक है, और एल का वैल्यू मेरे पास वन होगा। देखो एल का वैल्यू जब जीरो होगा तो जे मेरे पास सिंपली कितना आ जाएगा, वन अपॉन में टू आ जाएगा। और एल का वैल्यू जब मेरे पास वन आएगा तो देखो यहाँ वन रखेंगे तो एक बार तो वन अपॉन टू आ जाएगा माइनस करके, और एक बार प्लस कर देंगे तो थ्री अपॉन में टू आ जाएगा। अब यहाँ ध्यान से देखना, जे का वैल्यू देखो जब हमने L is equal to zero लिया तो L is equal to zero यानी एस ऑर्बिटल हो गया, जे का वैल्यू वन अपॉन टू हो गया, सामने लिखा हुआ है दो यानी सेकंड सेल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो डिरैक के हिसाब से एक बात ध्यान रखना है, एनर्जी जो है ना बोर के हिसाब से देखें या डिरैक के हिसाब से तो कम होती है, आप देख सकते हो मैंने नीचे बनाया है। तो ये आगे समझ में देखो यहाँ पे एल का वैल्यू कितना है, वन है, तो एल का वैल्यू देखो क्या हो गया मेरे पास, वन हो गया, ठीक है। जे कितना हो गया मेरे पास, वन अपॉन टू हो गया, जे वन अपॉन टू हो गया, एन का वैल्यू टू है, टू लिख लिया। सिंपली देखो इसी तरीके से एल का वैल्यू जीरो था तो एस ऑर्बिटल, जे का वैल्यू वन अपॉन में टू हो गया। अभी देखो मैंने दो एनर्जी लेवल, ये एक है तीन है ना, एक दो तीन, जे का वैल्यू तीन आया तो थ्री अपॉन टू के लिए यहाँ हो गया, एल का वैल्यू पी होता है, ये सिंपली लिखा। यदि आप ध्यान से देखो फॉर्मूला हमारे किस पे निर्भर कर रहा था, एन और जे पे निर्भर कर रहा था एनर्जी। तो देखो यहाँ पे एन तो दो है और जे कितना है वन अपॉन टू, तो इसलिए सेम एनर्जी में आया है, दोनों क्या है सेम एनर्जी पे आया है, तो ये डिरैक ने बताया था। लेकिन एक्सपेरिमेंटली जब देखा गया ना ये चीज़, तो ऐसा हुआ ही नहीं, एक्सपेरिमेंटली ये चीज़ हमें मिली नहीं। तो ध्यान से देखना उसके, अब Lamb Shift ने ना इसको एक्सपेरिमेंटली जब निकाला तो उसमें बताया कि एक शिफ्ट होता है, तो उसने बाद में दो थे, एक रिदरफोर्ड था, रदरफोर्ड नहीं रिदरफोर्ड थे, तो उन्होंने इसको एक्सपेरिमेंटली बताया बताया जिसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो लैम्प इसमें तो कोई स्प्लिटिंग नहीं होती है, ये दो जो ये लेवल होते हैं ना ये दो में स्प्लिट हो जाते हैं, ये सिंपली मेरा एक ही रहता है। अभी जो ये लिखा हुआ है ना इस चीज़ को हम बाद में हाइपर फाइन स्ट्रक्चर हम बाद में पढ़ेंगे, सिंपली मैंने बस समझाना के लिए यहाँ पे लिख दिया। हाइपर फाइन स्ट्रक्चर स्प्लिटिंग जो होती है ना वो न्यूक्लियस स्पिन और इलेक्ट्रॉन स्पिन में इंटरेक्शन की वजह से होती है। अब एक बात इंपॉर्टेंट सबसे देखो यहाँ पे क्या एन का वैल्यू इन ऑर्बिटल्स में एन का वैल्यू और देखो जे का वैल्यू क्या है सेम है, ठीक है ना, एन और जे क्या है सेम है, लेकिन एल क्या है यहाँ पे एल जीरो है, यहाँ पे एल क्या है डिफरेंट है। तो Lamb Shift यही होता है कि यदि हमारे पास कोई एनर्जी लेवल्स हैं जिसमें एन और जे सेम है और एल क्या है, डिफरेंट है, तो उसमें स्प्लिटिंग हो जाएगी, समझ में आया। और जो एनर्जी के बीच, उन दोनों के बीच में जो गैप होगा, जो एनर्जी गैप होगा, उसको हम बोलते हैं Lamb Shift. तो एन और जे सेम होगा, एल यदि डिफरेंट है, ऐसे एनर्जी, अब यहाँ पे देख सकते हो ना, एन तो सेम है, जे डिफरेंट है, लेकिन सॉरी एन सेम है, जे भी सेम है, एल डिफरेंट है, तो जो शिफ्टिंग होती है ना ऐसे टर्म्स में, स्पेक्ट्रोस्कोपिक टर्म्स जो लिखे इनमें, उसको हम Lamb Shift बोलते हैं, ठीक है। अब देखो ये चीज़ हम कर चुके हैं, तो हम मैंने जैसे बताया है तुम्हें थ्योरी के हिसाब से एन और जे सेम क्वांटम नंबर्स होते हैं, लेकिन एल यदि डिफरेंट है तो वो डीजनरेट होते हैं। किसके हिसाब से? Fine Structure या डी डायरेक्ट थ्योरी के हिसाब से। लेकिन Lamb Shift ने ना नाइनटीन थर्टी एट में जब एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया तो हमने देखा कि ये चीज़ गलत है। यदि एन और जे सेम है, एल डिफरेंट यदि है तो डीजनरेट नहीं होते, नॉन डीजनरेट एनर्जी लेवल होते हैं, डिफरेंस आता है उनमें, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए बताया गया है कि दो एन देखो यहाँ पे ये लिया है ना, ये अभी ऊपर मैंने बताया ये इसमें, तो ये एग्जैक्टली कोइंसाइड नहीं करते, डिफरेंस है इसमें। जहाँ पे two S one upon two level जो होता है ना, स्लाइटली अपवर्ड शिफ्ट होता है। तो एक्सपेरिमेंटली जब देखा गया, मतलब ऐसा निकला तो कितना आया था, zero point zero three centimetre inverse level. भाई बताया गया कि इतना डिफरेंस आना चाहिए, ठीक है ना, समझ में आ गई बात। तो आइए चलते हैं इसको Lamb Shift के बारे में पढ़ते हैं। तो नाइनटीन फोर्टी सेवन में लैम्ब रदरफोर्ड ने माइक्रोवेव एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया हाइड्रोजन एटम पर। माइक्रोवेव और रेडियो फ्रीक्वेंसी रीजन में एक्सपेरिमेंट एक्चुअली में परफॉर्म किया गया था। तो उन्होंने बताया कि जो हाइड्रोजन लाइक एटम है ना, उसमें यदि एन और जे क्या है सेम है लेकिन डिफरेंट एल हो, तो जो एनर्जीज होगी ना वो डीजनरेट नहीं होगी। समझ में आया? डीजनरेट नहीं, डीजनरेट का मतलब सेम एनर्जी होता है, तो डीजनरेट नहीं होगी, नहीं सेम एनर्जी नहीं होगी। एग्जांपल के तौर पे हमने हाइड्रोजन में बताया तो टू पी वन टू और टू एस वन टू, ये एग्जांपल के तौर पे मैंने बताया डीजनरेट नहीं है बट are separated. क्या है? सेपरेटेड है। और जो सेपरेशन होता है ना उसे ही हम क्या बोलते हैं, Lamb Shift बोलते हैं, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो देखो एग्जाम्पल देखो, ये तो मेरे पास हमने बना दिया, ये हो गया हमारे पास n is equal to one ground state, ये क्या है n is equal to two. ऊपर देखो यदि ध्यान हो डायरेक्ट थ्योरी के हिसाब से तो दोनों सेम थे, लेकिन लैम्ब ने जब एक्सपेरिमेंट में हमें बताया कि इन दोनों में क्या है डिफरेंस है, और टू एस वन टू जो लेवल है ये ऊपर होता है, ठीक है ना, और इसी लेवल को हम क्या बोलते हैं, मेटास्टेबल स्टेट भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं वो अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है ना, कोई दिक्कत है। तो Lamb Shift हमारे पास आते हैं zero point zero three five three centimetre inverse, ये हमने ऊपर भी बताया था, ऊपर मैंने zero point zero three something लिखा था, ये एग्जैक्ट हमें एक्सपेरिमेंट से मिलता है।
ठीक है ना। तो देखो लैम्ब Lamb Shift को हम एक्सपेरिमेंटली समझते हैं। अब lamb lamb Rutherford experiment actually में था क्या, अब गौर से इस चीज़ को ध्यान से देखना थोड़ा सा। देखो lamb Rutherford experiment में क्या क्या, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को लिया गया। अब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को ओवन से पास करा गया तो हाइड्रोजन एटम्स में उसको डाइसोसिएट कर दिया गया। अब हाइड्रोजन एटम को बीम की फॉर्म में जब हमने इम्पिंज किया ना फॉरवर्ड, तो क्या क्या स्लिट से पास कराया ताकि कोलिमेट हो सके, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा सके। तो यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन एटम्स है, यहाँ पे हाइड्रोजन मॉलिक्यूल था, ओवन की मदद से हमने उसको किस में बदल दिया, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स में, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स को हाइड्रोजन एटम्स में बदल दिया। अब यहाँ पे कैथोड है, ये एनोड है। अब यहाँ से क्या डाला गया, इलेक्ट्रॉन डाले गए हैं। अब किस पर इलेक्ट्रॉन डाले गए हैं, हाइड्रोजन एटम पर। ताकि इलेक्ट्रॉन्स इसलिए डाले गए हैं ताकि इलेक्ट्रॉन्स क्या कर सके, एक्साइट कर सके, एनर्जी प्रोवाइड कर सके हाइड्रोजन एटम को, और वो अपनी ग्राउंड स्टेट से किस में आ जाए, एक्साइटेड स्टेट में आ जाए। अब वो जब एक्साइटेड स्टेट में आ जाएंगे, ठीक है, ये देखो हमारे पास यहाँ क्या माइक्रोवेव गाइड है ये। अब यहाँ पे रेडियो फ्रीक्वेंसी और माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसीज हम अप्लाई करते हैं इलेक्ट्रॉन बीम पर। तो पहले एक्सपेरिमेंट जब हम करेंगे ना इसमें, तो इसको हम अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है ना, मैग्नेटिक फील्ड को और रेडियो फ्रीक्वेंसी को हम अप्लाई नहीं करेंगे, फिर एक बार अप्लाई करके देखेंगे क्या चीज़ आती है। कोई दिक्कत है यहाँ पे, समझ में आई बात। तो इससे पास होने के बाद जो हाइड्रोजन एटम हमारे पास है टंगस्टन फॉइल पे आता है, टंगस्टन फॉइल से फिर इलेक्ट्रॉन यदि इजेक्ट होते हैं, इलेक्ट कलेक्टर इलेक्ट्रॉन कलेक्ट करता है, गैल्वेनोमीटर से फिर रीडिंग आती है। समझ में आ गई बात, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट बात जो समझने लायक है, मैं इसको आपको यहाँ पे समझाता हूँ अलग से, ध्यान से समझना, पूरा समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये मेरे पास तो है ग्राउंड स्टेट, ठीक है, ये मेरे पास क्या है, ये ग्राउंड स्टेट है। अब देखो डिराक थ्योरी के हिसाब से ना, अब ध्यान से देखना, ये एस वन टू, ये टू है, ये टू पी वन टू, देखो मैंने सेम बनाया, ऊपर नीचे नहीं बनाया, डिराक थ्योरी के हिसाब से मैं पहले बता रहा हूँ। ये एक्चुअली में पता कैसे चला कि भाई ये हमारे पास ये इनमें शिफ्ट है। देखो ये मेरे पास ग्राउंड स्टेट है, ठीक है ना। तो देखो जब मोलिकुलर हाइड्रोजन ना ओवन से निकला तो हाइड्रोजन एटम्स में डाइसोसिएट होगा, तब उस पर हमने इलेक्ट्रॉन्स को इम्पिंज करा, इलेक्ट्रॉन्स उस पर डाले, तो इलेक्ट्रॉन्स जब डाले तो हाइड्रोजन एटम किस में आ गया, एक्साइटेड स्टेट में आ गए। तो जब एक्स, ये तो ग्राउंड स्टेट है हमारे पास, ये क्या है, ग्राउंड स्टेट है, ठीक है ना। अब जब हमने इलेक्ट्रॉन्स इस पर डाले तो एक्साइटेड स्टेट क्या होती है, एन is equal to ये वन है, और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट क्या होगी, n is equal to two, ये n is equal to two ही तो बना है। तो इलेक्ट्रॉन देखो यहाँ आ सकता है, यहाँ आ सकता है, यहाँ आ सकता है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन हमारे पास देखो क्या हो गया, एक्साइटेड स्टेट में चला गया। अभी हमने उस पर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड, कोई फ्रीक्वेंसी कुछ अप्लाई नहीं किया है। अब जब एक एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन जाएगा तो फिर वो क्या करेगा, डी एक्साइट करेगा, समझ में आया या नहीं है, ठीक है, वो इमिट करेगा फोटोन। अब ध्यान से देखना, देखो तो वो कल टंगस्टन जो फॉइल है ना ये, तो इस यहाँ पे आने से पहले ही ग्राउंड स्टेट में आ जाता है, क्योंकि इतना कम समय लगा देता है, मतलब बहुत ही एट वंस ग्राउंड स्टेट में आ जाता है। तो देखो जब यहाँ पहुंचा तो वो क्या आ गया, ग्राउंड स्टेट में आ गया। तो वो जब यहाँ पहुंचा तो यदि वो यहाँ था तो यहाँ से भी वो ग्राउंड स्टेट में आ गया। तो टंगस्टन फॉइल में के पास आने से पहले ही वो ऑलरेडी ग्राउंड स्टेट में आ चुके थे। अब ग्राउंड स्टेट में जब हाइड्रोजन एटम है तो टंगस्टन से वो क्या इलेक्ट्रॉन निकाल पाएंगे? नहीं, क्योंकि वो ग्राउंड स्टेट में उनके पास एनर्जी नहीं है। तो गैल्वेनोमीटर में क्या रीडिंग आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ही नहीं निकला है यहाँ से टंगस्टन से। हाइड्रोजन एटम जब इस पर ही टकराएंगे इसके साथ, क्योंकि वो ग्राउंड स्टेट में आ चुके हैं ऑलरेडी, क्योंकि बहुत जल्दी एब्जॉर्ब होते ही ना, वो एक्साइट होते ही ना, हाइड्रोजन तुरंत ग्राउंड स्टेट में आ जाते हैं। ठीक है, समझ में आ गई बात। लेकिन ये जो होती है ना हमारे पास टू एस वन टू, ये क्या होती है, मेटा, देखो मेटास्टेबल स्टेट होती है। क्या होती है, मेटास्टेबल स्टेट। अब मेटास्टेबल वो स्टेट होती है जिसमें इलेक्ट्रॉन आप यहाँ पे एक्साइट होके चला गया ना, तो वो आसानी से इमिट नहीं करेगा, यू वो यहाँ पे कुछ समय के लिए रहेगा। वो ये इसी वजह से इसको ना मेटा स्टेबल स्टेट बोलते हैं। यहाँ से तो तुरंत इमिट आ जाएगा, एट वंस यहाँ से इलेक्ट्रॉन नीचे आ जाएगा इससे और इस स्टेट से। समझ में आ गई बात। अब देखो क्या क्या गया, अब यहाँ से तो हमें इलेक्ट्रॉन निकालना है ना, तो क्या क्या गया कि रेडियो फ्रीक्वेंसी अप्लाई की गई। तो रेडियो फ्रीक्वेंसी जब अप्लाई की गई ना, तो जो इलेक्ट्रॉन्स इस स्टेट से यहाँ थे, यहाँ से वे तो ऑलरेडी आते ही, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट प्रेजेंट था ना, तो जब रेडियो फ्रीक्वेंसी हमने अप्लाई की गई तो उसने उस कुछ फ्रीक्वेंसी की लाइट, वो फ्रीक्वेंसी क्या की, एब्जॉर्ब की, और एब्जॉर्ब करने के बाद वो कहाँ पहुँच गया, यहाँ पहुँचना चाहिए था उसको, और यहाँ से वो एट वंस क्या कर देगा, इमिट कर देगा। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो हमने देखो जब क्या देखा तो यहाँ से सीधा आ गया जब फ्रीक्वेंसी हमने अप्लाई की, तो अब भी हमारे पास गैल्वेनोमीटर में कोई रीडिंग नहीं है। पहले रीडिंग आ रही थी, पहले रीडिंग जानते हो कैसे आ रही थी, ध्यान से सुनना मेरी पूरी बात। देखो जो हमने जब रेडियो फ्रीक्वेंसी अप्लाई नहीं की थी ना, इलेक्ट्रॉन देखो जब एक्साइट हुआ तो यहाँ आ सकता है एक्साइटेशन, यहाँ आ सकता है, यहाँ आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ से एट वंस आ गया, यहाँ से एट वंस यहाँ आ गया, लेकिन जो इस स्टेट में इलेक्ट्रॉन था ना वो तो ग्राउंड स्टेट में नहीं है ना, वो जब टंगस्टन से टकराता है ना तो अपनी एनर्जी टंगस्टन को दे देता है, तो एनर्जी रिलीज करते वक्त ना किस में आ जाता है, वो ग्राउंड स्टेट में आ जाता है। समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत है नहीं। तो जब हमने फ्रीक्वेंसी अप्लाई नहीं की थी ना रेडियो फ्रीक्वेंसी, तो उस स्थिति में हमें रीडिंग मिलती है गैल्वेनोमीटर में। जब हमने रेडियो फ्रीक्वेंसी अप्लाई कर दी, यहाँ से और यहाँ से तो ट्रांजिशन आ ही जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में है। लेकिन जब हमने देखा ये इस स्टेट से वो क्या करता है, जब फ्रीक्वेंसी अप्लाई करते हैं तो वो कुछ फ्रीक्वेंसी एब्जॉर्ब करता है, एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, एट वंस यहाँ आ जाता है। तो कलेक्टर प्लेट के पहुंचने से पहले ही ग्राउंड स्टेट में आ गया, तो उस केस में कोई रीडिंग नहीं आती है। जब फ्रीक्वेंसी अप्लाई, यहाँ फ्रीक्वेंसी अप्लाई करते हैं रीडिंग आती है, फ्रीक्वेंसी अप्लाई करते हैं रीडिंग नहीं आती है। तो इसका मतलब हुआ ना कि इस लाइन के फ्री इस ये जो गैप है ना, इतनी इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब की होगी। अब जितनी हमने अप्लाई की थी वो हमें पता है कितनी है, कुछ सर्टेन फ्रीक्वेंसी, वो उसने क्या की होगी, अप्लाई की होगी। समझ में आया या नहीं आया? तो जब ये गैप मेज़र किया गया ना एक्चुअली में, जो उस फ्रीक्वेंसी से जो एनर्जी गैप मेज़र किया, मान लो ये दस आया, दस यूनिट आया, कितना आया, मान लो ये दस यूनिट आया, एज्यूम करो ये मान लो दस यूनिट आया। जो डिराक थ्योरी थी उससे ये एनर्जी गैप जानते कितना आ रहा था, ये एनर्जी गैप आ रहा था बारह यूनिट मान लो, ठीक है। ये एनर्जी गैप कितना आ रहा था, बारह यूनिट आ रहा था। तो इसका मतलब एक्सपेरिमेंटली दस यूनिट आ रहा है, डिराक इक्वेशन बारह यूनिट गैप दिखा रहा है। तो इस बारह यूनिट, इसका मतलब है ये वाला गैप एनर्जी है ना, लेवल जो मेटास्टेबल ये थोड़ा सा ऊपर होगा, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक तो तभी तो ये दस दिखाएगा, कम दिखाएगा। तो इस वजह से Lamb Shift के बारे में पता चला था हमें। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो यही है, ऑलरेडी मैं इस, इस चीज़ को हम डिस्कस कर चुके हैं। तो some of the normal atoms जो थे ना इस स्टेट में, इलेक्ट्रॉन गन, जब हम उस इलेक्ट्रॉन गन से इलेक्ट्रॉन करते एक्साइट करते हैं ना, तो ये तीन एक्साइटेड स्टेट में पहुंच जाते हैं वो हमारे पास, ठीक है ना। ये मैं लिखा है, आप इस चीज़ को समझ सकते हैं, ये मैं वैसे एक्सप्लेन कर सक कर चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। अब देखो इन तीनों एक्साइटेड स्टेट में जब वो पहुंच गए तो अपना ग्राउंड स्टेट में आ जाते हैं, लेकिन मेटास्टेबल स्टेट वाला ग्राउंड स्टेट में क्यों नहीं आ पाता, क्योंकि वहाँ del is equal to zero, क्योंकि the ground state में भी एल जीरो है, एक्स ये टू एस है ना, यहाँ पे भी एल जीरो है, तो ये आसानी से इमिट नहीं होगा, ये टंगस्टन से टकराएगा। यदि एटम मेटास्टेबल स्टेट में है तो टंगस्टन से टकराएगा, अपनी एनर्जी लूज करेगा, तब जाके ग्राउंड स्टेट में आएगा, ठीक है। तो रीडिंग हमें गैल्वेनोमीटर में तभी मिलेगी। तो ये चीज़ें हैं, तो इसके भी हम इसको बता चुके हैं। Metastable atom return to their ground state by collision with the plate from which therefore electrons were emitted. The stream of electrons so produced was collected and passed on to a galvanometer whose reading was measured. ठीक है, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये भी मैंने बताया जब हमने कोई सर्टेन रेडियो फ्रीक्वेंसी अप्लाई की तब हमें गैल्वेनोमीटर में कोई रीडिंग नहीं मिली। गैल्वेनोमीटर में रीडिंग नहीं मिलने का मतलब है इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब किया है मेटास्टेबल स्टेट में, है ना, और वो अपर स्टेट में गए और वहाँ से वो एट वंस क्या हो जाते हैं, डीके हो जाते हैं। तो एट वंस डीके हो गए तो ऑलरेडी ग्राउंड स्टेट में आ गए, टंगस्टन प्लेट के पे पहुंचने से पहले ही, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से निकलेगा, क्योंकि इतना एनर्जी नहीं होगा ना ग्राउंड स्टेट वाले हाइड्रोजन के पास कि वो टंगस्टन से क्या निकाल सके इलेक्ट्रॉन। तो जितना फ्रीक्वेंसी एब्जॉर्ब किया था ना उसके कोरस्पॉन्डिंग उसकी मदद से हमने Lamb Shift ही निकाला था।
ठीक है, समझ में आया? तो ये जैसे मैंने बताया कि डिफरेंस देखो क्या, वो डायरेक्ट थ्योरी के हिसाब से आना तो zero point three six centimetre था, लेकिन वो zero point zero three five three centimetre कम मिला। तो वही मैंने बताया आपको, फिर से मैं चीज़ को एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो डायरेक्ट डायरेक्ट थ्योरी ने बताया, मान लो ये हमारे पास गैप कितना आना चाहिए, बारह यूनिट आना चाहिए। एक्सपेरिमेंटली देखा गया बारह यूनिट ना हो गए, मान लो दस यूनिट है, तो दस यूनिट तभी तो होगा, ये थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए, है ना, ये गैप थोड़ा सा क्या होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए। तो यही इसी वजह से तो डायरेक्ट थ्योरी के हिसाब से zero point three six five centimetre inverse होना चाहिए था, लेकिन वो zero point zero three five three centimetre कम था। तो इतना कम कैप, जैसे यहाँ पे कितना कम है, दो कम है ना, तो यही तो गैप हो जाएगा ना फिर हमारे पास, ठीक है। तो बच्चे समझाने के लिए मैंने एग्जाम्पल लिया है। अब देखो रीज़न समझते हैं Lamb Shift के बारे में। अब देखो हमारे पास जो न्यूक्लियस है और इलेक्ट्रॉन है, उसका आसपास का जो स्पेस है ना, वो एक्चुअली एम्प्टी है। अब उस एम्प्टी स्पेस में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के जो वाइब्रेशन होते हैं ना, उसके साथ जब इलेक्ट्रॉन का इंटरेक्शन होता है, उसकी वजह से Lamb Shift होता है। तो Lamb Shift एक्चुअली में है क्या, इंटरेक्शन है इलेक्ट्रॉन का किसके साथ, zero point vibrations of the electromagnetic field in vacuum. देखो कुछ भी चीज़ खाली नहीं होती है, क्लासिकली तो यदि कुछ नहीं है तो वहाँ पे हम जीरो समझते हैं, लेकिन क्वांटम मैकेनिकली वाइब्रेशंस होते हैं वैक्यूम में भी, और उस वैक्यूम में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के वाइब्रेशंस होते हैं ना, उससे जब इलेक्ट्रॉन इंटरेक्ट करता है तब हमारे पास क्या होता है, जो स्टेशनरी एनर्जी लेवल्स होते हैं ना, वो रेज्ड हो जाते हैं। तो Lamb Shift में भी यही होता है। तो ये पूरा एक्चुअली में क्वांटम इलेक्ट्रोडायनेमिक्स क्यों ई डी का टॉपिक है, हम इसको थोड़ा हमारे स्कोप से बाहर है ये चीज़ें पढ़ने के लिए ना, इसको थोड़ा रिसर्च वगैरह में आप पढ़ोगे तो चीज़ें आ जाएंगी समझ में, लेकिन हम मैंने जितना बताया आपको उतना भी किसी किताब में नहीं मिलेगा, ठीक है। तो as a result of interaction with vacuum, vacuum के साथ इलेक्ट्रॉन का इंटरेक्शन होता है, जिसकी वजह से वो क्या करने लगता है, वाइब्रेट करने लगता है अपने ऑर्बिट में, ठीक है ना, और उसकी वजह से उसमें स्प्रेड आता है उसके वाइब्रेशन की वजह से ही। तो वो जो इंटरेक्ट और न्यूक्लियस के साथ जो इंटरेक्शन होता है वो तो होता है, लेकिन वो वीक होता है, वीक हो जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो स्टेशनरी लेवल्स होते हैं ना उसमें क्या आता है, राइज आता है। तो सिंपली यदि एग्जाम में पूछे एक लाइन में रीजन फॉर Lamb Shift, तो it is because of interaction with zero point energy in vacuum. ये हम सेल्फ इंटरेक्शन भी इस चीज़ को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सेल्फ इंटरेक्शन भी बोलते हैं, ठीक है ना, इसको सेल्फ इंटरेक्शन भी कहा जाता है। वैक्यूम के साथ इलेक्ट्रो वैक्यूम के साथ इलेक्ट्रॉन का इंटरेक्शन को क्या बोलते हैं, सेल्फ इंटरेक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब देखो वैक्यूम में जैसे मैंने बताया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के साथ इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, इंटरेक्शन हो रहा है ना, तो इसी वजह से ना इसको radiation shift भी बोलते हैं, because of the interaction with electromagnetic radiation in vacuum. Vacuum में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ इलेक्ट्रॉन का जो इंट्रैक्शन हो रहा है ना, उस वजह से इसको क्या बोलते हैं, radiation shift बोलते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम देखो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड की इन Lamb Shift. तो मैग्नेटिक फील्ड का इस्तेमाल क्यों करते हैं Lamb Shift में? अब देखो मैग्नेटिक फील्ड का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि हमें मैग्नेटिक फील्ड में क्या होता है, एटम्स जो होते हैं ना स्पेसिफिक ओरिएंटेशन में आ जाएंगे, तो हमें डिफरेंट एनर्जी लेवल्स हमारे लिए पॉसिबल है। तो डिफरेंट एनर्जी लेवल्स पॉसिबल है तो कोई यदि शिफ्ट होगा भी तो वो हमें आसानी से पता चल जाएगा, सारे एनर्जी लेवल्स हमें मतलब पता चल जाएंगे, ठीक है ना। तो एक तरीके से जीमन कंपोनेंट हम पढ़ेंगे। तो कहने का मतलब देखो ये है, वेरिएबल जो मैग्नेटिक फील्ड है ना, made possible the separation not only of the Zeeman component. मतलब जीमन कंपोनेंट कहने का मतलब ये है कि जब हम देखो हमने अभी तक क्या पढ़ा, हमने स्प्लिटिंग देखी एनर्जी लेवल्स की, ठीक है ना, स्पिन ऑर्बिट स्प्लिटिंग देखी, रिलेटिविस्टिक स्प्लिटिंग देखी, है ना, रिलेटिविस्टिक स्प्लिटिंग देखी, तो ये सारा इंटरनल स्प्लिट हो रहा है। हम जब बाहर से मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करते हैं ना, बाहर से मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करते हैं, तब भी एनर्जी में क्या होता है, स्प्लिटिंग होती है। तो हमें यहाँ पे हम सारे पॉसिबल केसेस ले रहे थे कि सारी हमें एनर्जी लेवल्स मिले, सारी स्प्लिटिंग मिले, तभी तो पता चलेगा कि एनर्जी लेवल्स ऊपर कौन सा है, नीचे कौन सा है, शिफ्ट क्या है। तो इसी वजह से ना मैग्नेटिक फील्ड भी लगाया गया। जीमन स्प्लिटिंग ये होती है कि splitting of spectral lines in external magnetic field, वही जी जीमन होता है। तो इसी वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी लगाया गया ताकि हमारे पास क्या आ जाए, सारी स्प्लिटिंग पॉसिबल हो, ठीक है। दूसरा, फोर्टियस डिसइंटीग्रेशन नहीं होना चाहिए ड्यू टू स्टार्क इफेक्ट। डिसइंटीग्रेशन कहने का मतलब देखो ये है कि अचानक से कोई डिसइंटीग्रेशन नहीं होना चाहिए स्टार्क इफेक्ट की वजह से। जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना उसकी वजह से ना मतलब बहुत सारे जो हमारे पास एनर्जी लेवल्स है ना वो एक साथ नहीं आने चाहिए। जैसे मैंने बताया मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, डिस्क्रीट ओरिएंटेशन प्रोवाइड करता है और एनर्जी लेवल्स में स्प्लिटिंग हो जाती है। तो हमें डिसइंटीग्रेशन नहीं चाहिए, स्प्लिटिंग चाहिए एनर्जी लेवल्स की। तो एक तो कारण ये है। दूसरा, मैग्नेटिक फील्ड एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी चूज करने में भी क्या करता है, मदद करता है। वेरिएबल फ्रीक्वेंसी तो प्रोवाइड करता ही करता है, है ना, तो हमें एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी भी प्रोवाइड करता है जिस पर हमने, है ना, एक मान लो हमें कोई रेजोनेंस चाहिए, मान लो पाँच हर्ट्ज की हमें फ्रीक्वेंसी चाहिए, तो हम मैग्नेटिक फील्ड की मदद से ना उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वो भी किया भी यही गया था, ठीक है ना, एक सर्टेन फ्रीक्वेंसी एब्जॉर्ब की थी ना मेटास्टेबल स्टेट में हाइड्रोजन ने, ठीक है। तो ये था हमारा पूरे पास पूरा देखो Lamb Shift, ठीक है। तो Lamb Shift को मैं यदि समराइज करूँ तो मैं आपको एक चीज़ बता सकता हूँ, हमने बहुत ज़्यादा डिस्कस किया, इतना एग्जाम में पूछेगा नहीं तुमसे, बस इतना ध्यान रखना, यदि एनर्जी लेवल्स में सेम एन और जे हैं, ठीक है ना, सेम एन और जे हैं और एल क्या है, डिफरेंट है, एल क्या है, डिफरेंट है, तो हमारे पास Lamb Shift आएगा, ठीक है। अब जैसे मैं सपोज ये ले लूँ डी थ्री और ये सपोज वन अपॉन में टू है और ये थ्री एफ, ये सपोज फाइव अपॉन टू ले लिया मैंने, ये भी फाइव अपॉन टू ले लिया। यदि आप गौर से देखो एन का वैल्यू क्या है, सेम है, जे क्या है, ये भी सेम है, लेकिन जो एल है ना ये डिफरेंट है। तो इन दोनों में क्या होगा, हमारे पास शिफ्ट होगी, जिसको हम क्या बोलेंगे, Lamb Shift कहेंगे। ठीक है, तो आज तक के लिए नहीं, तब तक के लिए नमस्कार।